तो ये है आग, अकौआ और मदार का पौधा। ये एक विषैला पौधा होता है। इसको कोई भी पशु नहीं खाता, बकरी भी इसका प्रयोग नहीं करती है, क्योंकि ये विषैला होता है। तो मैं एक प्रयोग बताने के लिए आया हूँ इसका। ये देखें, इसके ये फूल जो लगे हुए हैं, इसके गुच्छों को सुखा लें। तोड़ने के बाद में, अभी मैं तोड़ नहीं रहा हूँ, इनको तोड़ने के बाद में धो के और छाया में सुखा लें। लगभग चार पांच गुच्छे ले लें बड़े बड़े। ये देखो, तो ये कई तरह के होते हैं, सफ़ेद भी होता है, ये कलर भी होता है और एक थोड़ा पीला भी होता है। तो आपको कोई सा मिल जाए, आप ये गुच्छे ले लें आठ दस, तो आपको अच्छा रहेगा। आठ दस को सुखा लें और जब भी आपको नाक बहे, नाक बहे, बहना मतलब साइनस का रोग होते हैं और नजला जुकाम होता है, सर्दी लग जाती है और खांसी जुकाम और श्वास रोग भी हो गया है, श्वास लेने में परेशानी हो रही है, तो उसके लिए मैं आया था। किसी भी तरह की खांसी हो, जुकाम हो, साइनस की बीमारी हो, नाक बह रही हो या श्वास के संबंधित रोग हों, तो ये जो हैं जब सूख जाएंगे, तो मैंने बताया था कि आठ दस इस तरह के गुच्छा ले लें और सुखा लें और सुरक्षित रख लें। जब भी ज़रूरत हो तो ये इस तरह से ये चार जो सूखे हुए होंगे, चार या पांच ले लें, उसमें शहद मिलाएं, उसे थोड़ा रगड़ें, हाथ पर रख के, हाथ साफ होने चाहिए, और चार या पांच बूंद जो शहद में मिल जाएंगे, तो मैं एक बार फिर बताता हूं, इस तरह के जब सूख जाएं तो ये चार या पांच फूल ले लें, उसमें कम से कम दस ग्राम, दस एम एल मतलब शहद डालें और उसको थोड़ा रगड़ें, तो पाँच से छः बूंद चाट लेंगे तो पाँच या दस मिनट के अंदर नाक का बहना, बार बार छींक आना, जुकाम, सर्दी और अस्थमा के प्रकोप से होने वाली खांसी ठीक हो जाएगी। ये बहुत सीधा साधा सरल उपाय मैंने बताया है। मैं अधिकतर गरीबों के लिए ही बहुत सीधे साधे सरल उपाय बताता हूँ, जिससे वो फायदा उठा सकें, क्योंकि मालदार लोग तो बड़े बड़े हॉस्पिटल जा सकते हैं और बड़ा बड़ा बिल पे कर सकते हैं, लेकिन गरीब नहीं जा सकता। तो अगर मित्रों ये मेरा चैनल आपको अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब करें और अपने मित्रों को शेयर करना ना भूलें। इसी के साथ नमस्कार, नेत्रपाल दुर्गादास KUSHWAHA। मित्रों, एक विशेष जानकारी ये है कि इसका ये फूल सुखाने के बाद में आप किसी ऐसी जगह पर रखें जहां पर बच्चों की पहुंच ना हो, बच्चे इसका प्रयोग ना करें। तो केवल बड़े जो वयस्क हैं वही इसका प्रयोग करें, छोटे बच्चों के लिए मैं प्रयोग नहीं बता रहा हूं। और फायदा लें। नमस्कार।